नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ प्रीति। आइए शुरुआत करते हैं सुबह नौ बजे की हेडलाइंस के साथ। पार्टी से निष्कासन के बाद आज अखिलेश यादव की विधायकों के साथ बैठक। सड़कों पर उतरे नाराज समर्थक। मुलायम सिंह यादव भी पार्टी नेताओं से करेंगे रणनीति पर चर्चा। एक जनवरी से एटीएम से निकलेंगे साढ़े चार हजार रुपए। आरबीआई ने बढ़ाई नकदी निकासी की सीमा। नोट अध्यादेश को राष्ट्रपति से मंजूरी। टीएमसी सांसद तापस पॉल गिरफ्तार। रोज वैली चिटफंड घोटाले में शामिल होने का आरोप। ममता बनर्जी ने बताया बदले की कार्रवाई। भारतीय ओलंपिक संघ की मान्यता निलंबित। नोटिस का जवाब न देने पर खेल मंत्रालय की कार्रवाई। सुरेश कलमाड़ी और अभय चौटाला को आजीवन अध्यक्ष बनाए जाने से नाराज। दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड और घना कोहरा। दिल्ली आने वाली चार ट्रेनें रद्द, उनहत्तर देरी से पंद्रह उड़ानों पर भी असर। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सियासी जंग तेज हो गई है। कल अखिलेश यादव के निष्कासन के बाद समर्थकों ने सड़कों पर उतरकर शिवपाल यादव और अमर सिंह के खिलाफ नारेबाजी की। अखिलेश यादव अब से कुछ ही देर बाद विधायक दल की बैठक करेंगे। इसके अलावा दोपहर 12 बजे वो कार्यकर्ताओं से भी मिलेंगे। इस बीच पार्टी अध्यक्ष मुलायम सिंह की तरफ से भी सुबह साढ़े दस बजे के करीब बैठक बुलाए जाने की खबर है।
समाजवादी पार्टी से बर्खास्त किए जाने के बाद अखिलेश यादव ने साफ किया है कि वो मुख्यमंत्री पद नहीं छोड़ेंगे। आज सुबह साढ़े नौ बजे उन्होंने विधायक दल की बैठक बुलाई है। बैठक में उनका जोर विधायकों का भरोसा हासिल करने पर होगा। अखिलेश यादव का कहना है कि कुछ लोग नेताजी को गुमराह कर रहे हैं। पार्टी से निष्कासित किए जाने के बाद से ही अखिलेश यादव के आवास पर समर्थकों की भीड़ जुटनी शुरू हो गई। पार्टी विधायकों से लेकर कैबिनेट मंत्री तक उनके आवास पहुँच गए। अखिलेश यादव ने अपने समर्थकों से संयम बनाए रखने की अपील की है। शुक्रवार को पार्टी प्रमुख मुलायम सिंह यादव ने मुख्यमंत्री अखिलेश यादव और रामगोपाल यादव को पार्टी से छह साल के लिए निष्कासित कर दिया था। मुलायम सिंह ने कहा कि ये कार्रवाई एक जनवरी को आपातकालीन राष्ट्रीय अधिवेशन बुलाने और प्रत्याशियों की सूची जारी करने की वजह से की गई। उन्होंने ये भी कहा कि रामगोपाल ने पार्टी को भारी नुकसान पहुँचाया है।
के मुख्यमंत्री अखिलेश यादव का भी समर्थन इसमें है, इसलिए उनको भी छह साल के लिए निकाला जाता है।
वहीं दूसरी तरफ रामगोपाल यादव ने इस फैसले को असंवैधानिक बताते हुए आपातकालीन राष्ट्रीय प्रतिनिधि सम्मेलन पर कायम रहने की बात कही है।
ये निष्कासन पूरी तरह से असंवैधानिक है।
क्योंकि नोटिस देने के आधे घंटे के अंदर दोनों को पार्टी से निकाल दिया गया। नोटिस दिया जाता है तो उस पर जवाब मांगा जाता है।
समाजवादी पार्टी में संकट के बीच कांग्रेस ने भी सभी विकल्प खुले रखे हैं। पार्टी महासचिव गुलाम नबी आजाद ने कहा कि राजनीति संभावनाओं का खेल है और किसी भी संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता।
ज़ाहिर है चार पार्टियाँ हैं तो लोग पार्टियाँ भी, पार्टियों के अंदर भी और आम जन।
राज्यपाल राम नाईक उत्तर प्रदेश के बदलते राजनीतिक हालात पर नजर बनाए हुए हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Samajwadi party के नेता अमर सिंह ने मुलायम सिंह के फैसले का समर्थन किया है। उन्होंने कहा कि किसी को भी पार्टी अध्यक्ष के फैसले की अवमानना नहीं करनी चाहिए।
मैं अपना पूरा समर्थन अपने नेता और राष्ट्रीय अध्यक्ष मुलायम सिंह जी को देता हूँ। और साथ साथ मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि उनकी अवमानना पार्टी का अनुशासन भंग करने के समान है और उनके विरुद्ध कितने भी बड़े लोग जो कुछ भी काम कर रहे हैं वो बिल्कुल असंवैधानिक, अनैतिक और गलत है।
आइए इसी मसले पर ज्यादा बातचीत के लिए रुख करते हैं दीपक गिडवानी का, वरिष्ठ पत्रकार लखनऊ से फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़े हैं। दीपक, माना जाए कि सपा का सियासी संकट अब नजरें इस पर हैं कि समाजवादी पार्टी आखिर मुलायम सिंह यादव की है या अखिलेश यादव की है। आज दोनों ही अहम बैठकें होने वाली हैं, बहुत कुछ तस्वीर साफ होगी।
आज की बैठकें बहुत अहम हैं, दोनों पक्षों ने बैठकें बुला रखी हैं। अब देखने वाली बात यह होगी कि प्रत्याशी किस तरफ जाते हैं, अखिलेश की बैठक में जाते हैं या मुलायम सिंह की बैठक में जाते हैं। दरअसल चाहे प्रत्याशी हो या पार्टी वर्कर हो, सबके सामने बड़ी दुविधा की स्थिति हो गई है कि कौन सी पार्टी अपनी माने।
हम्म।
इसके अलावा एक तारीख को राष्ट्रीय सम्मेलन अखिलेश यादव ने जो बुलाया है, उसको लेकर भी बड़ी दुविधा है पार्टी में कि उसमें कौन जाएगा या नहीं जाएगा। तो इस तरह से फिलहाल समाजवादी पार्टी में ये कंफ्यूजन लगातार बना हुआ है और आज की दोनों बैठकें काफी निर्णायक होंगी।
बिल्कुल दीपक, क्या लग रहा है जिस तरह का सियासी संकट हम देख रहे हैं एक पार्टी के बीच साथ ही एक परिवार के बीच, क्या लग रहा है चुनाव मुहाने पर है, किसे फायदा किसे नुकसान?
देखिए, नुकसान तो दोनों ही पक्षों का है, लेकिन इसमें एक बात और जो अहम है वो ये है कि जो भी कदम ये अखिलेश यादव ने उठाया है, जो जिस तरह से बगावत का बिगुल बजाने का काम किया है अपनी पार्टी में, तो इसमें वो अकेले नहीं है और इसमें ये दिखाई दे रहा है कि कांग्रेस पार्टी उनको पूरा समर्थन कर रही है, जिसके भरोसे या जिसके बल पर ही उन्होंने इतना बड़ा कदम उठाया है।
हम्म।
और ये संभावना मानी जा रही है कि आने वाले चुनाव में कांग्रेस अखिलेश यादव को समर्थन करके और उनके साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ सकती है। और कल अखिलेश यादव को निकाले जाने के बाद जिस तरह से बड़े कांग्रेसी नेताओं ने अखिलेश यादव के पक्ष में खुले तौर पर बयान दिए हैं, उससे भी ये संभावना प्रबल होती नजर आ रही है कि कांग्रेस, अखिलेश यादव और कुछ और पार्टियां बीजेपी विरोधी फ्रंट बना के उत्तर प्रदेश में चुनाव लड़ सकती हैं।
हम्म। जी, देखना होगा। बिल्कुल। दीपक गिडवानी, आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस बातचीत के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। निष्कासन के बाद सबसे बड़ा सवाल अब सबके सामने उभर रहा है कि इस पूरे घटनाक्रम का चुनाव पर क्या असर होगा और समाजवादी पार्टी अगर टूटती है तो इसका किसे फायदा होगा और किसे नुकसान होगा। इस बीच आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी से अखिलेश यादव के निष्कासन के बाद दूसरे दलों ने भी प्रतिक्रिया दी है। आइए सुनते हैं इनका क्या कहना है।
कि इन लोगों ने पिछले साढ़े चार पांच साल के अंदर जम के लूट की। लूट के ऊपर अब इनके अंदर फूट हुई है और टूट की कगार पर है। ये लोग अब सीटों के बंटवारे में भी लूट कर रहे हैं।
समाजवादी पार्टी को अपने अंतर्कलह का निर्णय स्वयं करना है। अगर उत्तर प्रदेश में जहाँ एक चुनी हुई सरकार है वहाँ इन अनस्टेबिलिटी की स्थिति पैदा होती है तो भारतीय जनता पार्टी अब से पहले ही चोर दरवाजे से सत्ता में आने के कयास लगाने लगी है।
परिवार टूटता है तो पार्टियाँ बिखर जाती हैं और उत्तर प्रदेश के लोगों ने तो अखिलेश यादव जी को पहले ही खारिज कर दिया था, क्योंकि वो जो दायित्व उनके पास था, जो जिम्मेदारियाँ उनके पास थी, जो वायदे उन्होंने किए थे, जो घोषणाएँ उन्होंने की थी, उनमें वो पूरी तरह से विफल रहे।
समाजवादी पार्टी है, उसमें हम सब लोग साथ थे, काफ़ी मेहनत करके हम लोगों ने पार्टी खड़ी की थी, लेकिन अब वो अलग है <clears throat> तो ये आंतरिक मामला उनका, हाँ दुर्भाग्यपूर्ण जरूर है।
इस प्रकार से एक पार्टी के अंदर विवाद खड़ा हो जाना, ये ना उनके हक में है ना उत्तर प्रदेश के हक में है। और मुलायम सिंह जी से कम से कम ये नहीं आशा की जाती की जा सकती थी, क्योंकि उनको एक लंबा राजनीतिक अनुभव था, उसका वो इस्तेमाल कर सकते थे।
कुछ और अहम खबरों का रुख करते हैं। शुक्रवार को आरबीआई ने जनता को राहत देते हुए एटीएम से निकाली जाने वाली राशि को बढ़ाने का ऐलान किया है। अब 1 जनवरी से एटीएम से साढ़े चार हजार रुपए तक निकाले जा सकते हैं। फिलहाल ये सीमा पच्चीस सौ रुपए की है। हालाँकि साप्ताहिक सीमा में कोई बदलाव नहीं किया गया है। कोई भी खाता धारक बैंक या एटीएम से एक हफ्ते में चौबीस हजार रुपए ही निकाल सकता है। आरबीआई की तरफ से जारी अधिसूचना के मुताबिक हालात की समीक्षा के आधार पर नए साल के पहले दिन से बदलाव का फैसला किया गया है।
दूसरी तरफ राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी ने भी नोटबंदी पर अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। इस अध्यादेश में 10 से ज्यादा पुराने नोट रखना अपराध माना गया है और ऐसे मामलों में कम से कम दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया जा सकता है। हालांकि सरकार ने लोगों को 31 मार्च तक आरबीआई में पुराने नोट जमा कराने की छूट दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नए साल के मौके पर राष्ट्र को संबोधित करेंगे। उम्मीद की जा रही है कि प्रधानमंत्री अपने संबोधन में नोटबंदी के बाद से रोड मैप के बारे में बोलेंगे। उनके भाषण में डिजिटल भुगतान पर खास फोकस रहने की भी उम्मीद है। नोटबंदी के बाद राष्ट्र के नाम उनका दूसरा संबोधन होगा। इससे पहले प्रधानमंत्री ने 8 नवंबर को राष्ट्र के नाम संबोधन दिया था। इस संबोधन में उन्होंने 500 और 1000 के पुराने नोटों का प्रचलन बंद करने की घोषणा की थी। आज के संबोधन में प्रधानमंत्री नोटबंदी के बाद अर्थव्यवस्था के सामने आई समस्याओं से निपटने के कदमों पर भी बोल सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल भीम ऐप लॉन्च की। इसके जरिए बिना इंटरनेट के भी अंगूठे से इससे पेमेंट हो सकेगा। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने डिजिटल पेमेंट और कैशलेस लेन देन को बढ़ावा देने पर जोर दिया है।
तो डिजी धन मेले में आओ, कैशलेस सीखो, डिजिटल बनो।
दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कैशलेस अर्थव्यवस्था अपनाने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि आपका अंगूठा आपका बैंक और आपका अंगूठा आपकी पहचान है। प्रधानमंत्री ने डिजिटल पेमेंट्स को आसान बनाने के लिए मोबाइल ऐप भीम लॉन्च किया है। इस ऐप का नाम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नाम पर भीम रखा गया है।
वो दिन दूर नहीं होगा जब इस सारा कारोबार इस भीम ऐप के द्वारा चलने वाला है। यानी एक प्रकार से बाबा साहब आंबेडकर का नाम सारी अर्थव्यवस्था के अंदर ये भीम ऐप के द्वारा सेंटर स्टेज में आने वाला है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि देश के धन पर देश के गरीबों का अधिकार सबसे पहले होना चाहिए। इस मौके पर उनके निशाने पर विपक्षी पार्टियां भी रहीं। उन्होंने कहा कि निराशावादी लोगों के लिए मेरे पास कोई इलाज नहीं है।
यही देश, यही लोग, यही कानून, यही सरकार, यही फाइलें, यही नियम। वो भी एक वक्त था जब गए की चर्चा होती थी, ये भी एक वक्त है आने की चर्चा हो रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी डिजी धन मेले में शामिल हुए। मेले में बैंक, वॉलेट और निजी भागीदारों के पैंसठ स्टॉल भी मेले में लगाए गए थे। इससे पहले ऐसा ही मेला देहरादून, पणजी, गुरुग्राम और लुधियाना में लगाया जा चुका है। अगले साल 14 अप्रैल तक देश भर में ऐसे 100 मेले लगाए जाएंगे। मेले का उद्देश्य डिजिटल भुगतान के तौर तरीकों के बारे में लोगों को जानकारी देना और जागरूक बनाना है। रविंद्र सिंह श्योराण, Rajya Sabha TV.
नोटबंदी पर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। कांग्रेस ने प्रधानमंत्री से माफी की मांग की है। साथ ही 8 नवंबर को हुई आरबीआई की बैठक की जानकारी भी सार्वजनिक करने के लिए कहा है। कांग्रेस ने कहा है कि नोटबंदी ने सरकार की अव्यवस्था की पोल खोलकर रख दी है। वहीं वित्त मंत्री ने विपक्ष के आरोपों को खारिज करते हुए कहा है कि बैंकों में हालात सामान्य हो गए हैं।
Should come to an end.
नोटबंदी के 50 दिन पूरे होने पर कांग्रेस नेता और पूर्व वित्त मंत्री पी चिदम्बरम ने सरकार को घेरा।
The Honorable Prime Minister asked for time until December 30.
उन्होंने आरोप लगाया कि हर दिन 2000 के नए नोटों की गड्डियाँ पकड़ी जा रही हैं। इससे आरबीआई और बैंकों के स्तर पर भ्रष्टाचार का पता चलता है। उन्होंने कहा कि नोटबंदी का असर जल्द ही अर्थव्यवस्था पर भी दिखेगा।
Government has not uttered a word about compensating the people for the economic losses heaped upon them by demonetization. The government has tried to change the narrative from black money and corruption to a cashless economy.
लेकिन इन आरोपों का जवाब खुद वित्त मंत्री अरुण जेटली ने दिया।
Liability would be shared half and half between India and the
उन्होंने कहा कि नोटबंदी के बाद राजस्व वसूली के आंकड़े उत्साहजनक हैं और इससे विपक्ष के आरोपों की हवा निकल गई है।
The direct taxation is directly related to the extent of income. And income is related to the economic environment and the economic activity. So it's expansion of economic activity which can lead to higher income. There are no additional taxes there which have been imposed.
नोटबंदी के बाद से ही केंद्र सरकार और कांग्रेस आरोप प्रत्यारोप में उलझे हुए हैं। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी जहाँ गरीबों, किसानों और व्यापारियों को राहत देने की मांग कर चुके हैं, वहीं बीजेपी कांग्रेस की मांग को विफलताओं से ध्यान भटकाने की कोशिश बता रही है। कृति मिश्रा के साथ पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
खबरें जारी हैं, लौट रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
Rajya Sabha TV की इस स्पेशल रिपोर्ट में आपका स्वागत है। मैं हूँ इरफान और हम हैं इस वक्त गोवा में भारत के सैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह की स्पेशल रिपोर्ट लेकर। फिल्मों का शानदार मेला, देश विदेश की फिल्मों की धूम। देखिए भारत के सैंतालीसवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव पर हमारी खास पेशकश सिर्फ Rajya Sabha TV पर।
पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी ने पार्टी सांसद तापस पॉल की गिरफ्तारी को बदले की कार्रवाई बताया है। ममता बनर्जी ने कहा कि नोटबंदी के मुद्दे पर उनकी पार्टी के विरोध के चलते ये कार्रवाई की गई। सीबीआई ने कल रोज वैली चिटफंड घोटाले में तापस पॉल को गिरफ्तार कर लिया था। उन पर सत्रह हजार करोड़ रुपए की हेराफेरी में शामिल होने का आरोप है। इससे पहले सीबीआई उन्हें और सुदीप बंदोपाध्याय को 30 दिसंबर तक पेश होने के लिए कहा था। इधर बीजेपी ने तापस पॉल की गिरफ्तारी को सही ठहराते हुए इसे कानून के तहत की गई कार्रवाई बताया है।
তা নাহলে তুমি কাউকে পলিটিক্যালি পছন্দ করতে পারো, নাও করতে পারো। অরবিন্দের বাড়িতেও তো অরবিন্দের ওখানে তো অফিসে রেড করেছে, আজকেও তো হেলথ মিনিস্টারের ওখানে রেড করেছে, আমি শুনলাম, আমি টুইটারে দেখলাম। তো এরকম আমাদেরও করছে, করুক না, কত করতে পারে করুক না। আমি বলবো না স্টপ করতে, কারণ যত করবে তত ভুল করবে। আমি চাই রোজ একটা করে ভুল করবে। এই ভুলের মায়াবতীকে ওইসব করেছে, মায়াবতী জিতবে, কি করবে?
अरुणाचल प्रदेश में फिर सियासी संकट पैदा हो गया है। गुरुवार रात सत्ताधारी पीपल्स पार्टी ऑफ अरुणाचल यानी पीपीए की ओर से मुख्यमंत्री पेमा खांडू को निलंबित करने के बाद राजनीति तेजी से बदलती रही। पीपीए की तरफ से तकम पारियो नए मुख्यमंत्री हो सकते हैं। उधर बीजेपी ने कहा है कि वो पेमा खांडू सरकार का समर्थन करेगी।
अरुणाचल प्रदेश में नया सियासी संकट मुख्यमंत्री पेमा खांडू के पीपुल्स पार्टी ऑफ अरुणाचल से निलंबन के साथ शुरू हुआ। बीती रात पीपीए ने मुख्यमंत्री के साथ छह और विधायकों को पार्टी से अस्थायी तौर पर निलंबित कर दिया। इसमें उप मुख्यमंत्री चौवना मेन भी शामिल हैं। पीपीए का आरोप है कि सभी निलंबित नेता पार्टी विरोधी गतिविधियों में शामिल थे।
Uh, we are just not happy with the leadership of Pema Khandu. He has not been able to, you know, take the party into confidence whenever any policy decision has to be taken. The mere certain, you know, consultation has to be there, but then that has been completely missing. And then uh, I must, I must admit that there has been completely, you know, communication gap between the organization, party organization, and the governance.
PPA को समर्थन दे रही बीजेपी ने पेमा खांडू का समर्थन करने का ऐलान किया है। पार्टी ने कहा कि मुख्यमंत्री पद के लिए किसी और के समर्थन का सवाल ही नहीं उठता।
PPA is a alliance partner of BJP, but sudden decision of the PPA to change leadership, Pema Khandu as chief minister is not acceptable to us.
साठ सदस्यों वाली विधानसभा में पीपीए के तिरयालीस विधायक हैं, बीजेपी के 12, कांग्रेस के तीन और एक निर्दलीय विधायक है। कांग्रेस इस संकट के लिए बीजेपी को जिम्मेदार बता रही है।
Elected mandate of people of Arunachal Pradesh was trampled upon with the help of BJP. The independents who then proceeded to defect and constitute their own party are once again playing the game of defections.
Arunachal में सियासी संकट एक साल से चल रहा है। पिछले साल दिसंबर में कांग्रेस के मुख्यमंत्री नबाम तुकी के खिलाफ बगावत के बाद कुछ दिन राष्ट्रपति शासन लगा रहा। इसके बाद कलिखो पुल मुख्यमंत्री बन गए। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा तो अदालत ने नबाम तुकी को फिर से मुख्यमंत्री बना दिया। नबाम तुकी की जगह कांग्रेस ने पेमा खांडू को मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन एक महीने बाद ही वो अपने समर्थकों के साथ पीपीए में शामिल हो गए। Bureau report, Rajya Sabha TV.
इस बीच अरुणाचल सरकार के प्रवक्ता ने कहा है कि पेमा खांडू अब भी मुख्यमंत्री हैं और उन्हें उनचास विधायकों का समर्थन हासिल है।
We have 60 M- uh, MLAs in the assembly.
And uh, we have we are now having 49 legislators supporting the Pema Khandu's leadership, which includes 12 MLAs from BJP and two independents.
Anil Baijal आज दिल्ली के उपराज्यपाल पद की शपथ लेंगे। राजनिवास पर होने वाले शपथ ग्रहण समारोह में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल समेत राजनीति से जुड़ी कई हस्तियों को आमंत्रित किया गया है। बैजल नजीब जंग की जगह लेंगे, जिन्होंने 22 दिसंबर को पद से इस्तीफा दे दिया था। उन्नीस सौ उनहत्तर बैच के आईएएस अधिकारी बैजल दिल्ली के बीसवें उपराज्यपाल होंगे। इससे पहले वो वाजपेयी सरकार में केंद्रीय गृह सचिव भी रह चुके हैं। इसके अलावा भी वो कई अहम विभागों में काम कर चुके हैं। दूसरी ओर तमिलनाडु में आज शशिकला नटराजन एआईएडीएमके की कमान संभालेंगी। उन्हें गुरुवार को पार्टी की आम परिषद की बैठक में महासचिव चुना गया था। शशिकला तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री जयललिता की करीबी दोस्त रही हैं। पाँच दिसंबर को जयललिता के निधन के बाद से ही उन्हें पार्टी की कमान सौंपने की कवायद शुरू हो गई थी। चीन के मसूद अजहर को वैश्विक आतंकी घोषित कराने की भारत की कोशिशों में फिर से चीन ने अड़ंगा डाल दिया है। संयुक्त राष्ट्र में भारत के प्रस्ताव को चीन ने रोक दिया है। इससे पहले दो बार चीन ने तकनीकी आपत्ति दर्ज कराते हुए प्रस्ताव पारित नहीं होने दिया था। भारत ने इस पर तीखी प्रतिक्रिया दी है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि आतंकवाद से लड़ाई में चीन का दोहरे मापदंड अब सामने आ गए हैं। भारत ने कहा कि जैश ए मोहम्मद का सरगना मसूद अजहर कई आतंकवादी वारदातों में शामिल रहा है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक चीन खुद आतंकवाद से पीड़ित है और ऐसे में उसका फैसला अचरज में डालने वाला है।
The inability of the international community to list its leader Masood Azhar is an unfortunate blow to the concerted efforts to effectively counter all forms of terrorism and confirms prevalence of double standards in the fight against terrorism.
Suresh Kalmadi और अभय चौटाला को आजीवन अध्यक्ष नियुक्त किए जाने से नाराज खेल मंत्रालय ने भारतीय ओलंपिक संघ की मान्यता निलंबित कर दी है। ये निलंबन तब तक जारी रहेगा जब तक भारतीय ओलंपिक संघ कलमाड़ी और चौटाला को चुने जाने के फैसले को वापस नहीं लेता। खेल मंत्री विजय गोयल ने कहा कि सरकार गलत चीजों का समर्थन नहीं कर सकती। इससे पहले सरकार ने इस मामले पर आईओए को नोटिस जारी करके जवाब मांगा था, लेकिन संघ ने इसका जवाब नहीं दिया। निलंबन के दौरान संघ को सरकार की तरफ से मिलने वाली किसी भी आर्थिक सहायता, सहूलियत या खास रियायतों पर अधिकार नहीं होगा। उधर दूसरी तरफ अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के अध्यक्ष और भारतीय ओलंपिक संघ के associate vice president Narendra Batra ने आईओए में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। सुरेश कलमाड़ी और अभय चौटाला को आजीवन अध्यक्ष बनाए जाने से बत्रा नाराज थे और इस्तीफे से उन्होंने अपना विरोध दर्ज कराया है।
ये एक फैसला बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ एथिक्स हैं उसके खिलाफ था। इसलिए सरकार ने यह फैसला किया है कि आईओए की की मान्यता को निलंबित कर दिया जाए तब तक जब तक कि ये अपने फैसले को वापस नहीं लेते हैं।
बिहार के बक्सर की सेंट्रल जेल से पाँच कैदी फरार हो गए हैं। ये घटना कल रात की है। इन कैदियों में से एक को फांसी की सजा मिली है, जबकि बाकी चार उम्र कैद की सजा काट रहे थे। फरार कैदियों की तलाश में पुलिस ने पूरे इलाके में हाई अलर्ट जारी कर दिया है। कहा जा रहा है कि ये कैदी तौलिए और चादर की मदद से जेल से भागे हैं। इससे पहले भी पंजाब के नाभा और मध्य प्रदेश के भोपाल में कैदियों के भागने की घटनाएँ सामने आ चुकी हैं। तो ये बक्सर से खबर आई है, जहाँ से बिहार के बक्सर की सेंट्रल जेल से पाँच कैदी फरार हुए हैं। ये कल रात की घटना है। इन कैदियों में से एक को फांसी की सजा मिली है, जबकि बाकी चार उम्र कैद की सजा काट रहे थे। पूरे इलाके को फ़िलहाल हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। कैदियों की तलाश की जा रही है। कहा जा रहा है कि कैदी तौलिए और चादर इनकी मदद से जेल से भागे हैं। हमने देखा है हाल फ़िलहाल पंजाब के नाभा और मध्य प्रदेश के भोपाल में भी कैदियों के भागने की घटनाएँ सामने आ चुकी हैं। और अब बात करते हैं मौसम की। दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में शीतलहर और कोहरे का प्रकोप जारी है। दिल्ली एनसीआर में कल देर रात से घना कोहरा छाया हुआ है, जिसके चलते चार ट्रेनें रद्द कर दी गई हैं, जबकि उनहत्तर देरी से चल रही हैं। वहीं तीन अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू उड़ानों को भी रद्द करना पड़ा है।
आज सुबह जब लोगों ने आँखें खोली तो दिल्ली को कोहरे की चादर में लिपटा पाया। कोहरे और शीतलहर के चलते दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत की रफ्तार थम सी गई है। सड़कों पर गाड़ियाँ रेंगने को मजबूर हैं।
ਤੇ ਮੈਂ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਨੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਆ ਇੱਥੇ ਮਿਲੇ ਆ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਬਹੁਤ ਕੋਹਰਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਧੁੰਦ ਆ। ਧੁੰਦ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ, ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਧੁੰਦ ਪੈ ਗਈ ਆ।
पहाड़ी इलाकों का भी कुछ यही हाल है। श्रीनगर में रात का पारा गिरकर शून्य से तीन दशमलव चार डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है। राजस्थान के सीकर में तापमान 6.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया तो वहीं हरियाणा का नारनौल सबसे ठंडा इलाका रहा। यहाँ तापमान 4.6 डिग्री पर पहुँच गया। पटना में भी पारा गिरकर 4.3 डिग्री सेल्सियस पर पहुँच गया है।
ठंड के मारे हम लोग तो जो है कि बड़े परेशान हैं, इधर उधर देख रहे हैं, कहीं आगे नहीं, लोग यहाँ चहला जल रहा था, वहाँ आग सेक रहे हैं जो हाथ अपना जो है कि। और बहुत ठंड का सामना करना पड़ रहा है।
घने कोहरे के चलते रेल, सड़क और हवाई यातायात पर असर पड़ रहा है। धुंध की वजह से 12 अंतर्राष्ट्रीय और घरेलू उड़ानें देरी से चल रही हैं, जबकि तीन घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों को रद्द कर दिया गया है। वहीं उनहत्तर ट्रेनें भी देरी से चल रही हैं। 16 के समय में बदलाव किया गया है, तो वहीं चार ट्रेनों को रद्द कर दिया गया है।
कहीं आना जाना मुश्किल कर दिया है। ट्रेनों का भी कोई अता पता नहीं है, कोई बारह घंटा लेट, कोई पंद्रह घंटा लेट चल रही है ट्रेन, बड़ी मुश्किल है।
लोग ठंड से बचने के लिए अलाव का सहारा ले रहे हैं। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिनों तक ठंड से राहत नहीं मिलेगी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और इसी पर बात करते हैं, हमारे साथ नीरज शर्मा जुड़े हैं, सीपीआरओ हैं उत्तर रेलवे के। नीरज साहब, बहुत बहुत शुक्रिया Rajya Sabha TV के साथ जुड़ने के लिए। हम देखते हैं ठंड आती है।
Good morning good morning ma'am thank you
ji good morning. ठंड आती है, रेलवे स्टेशनों की रौनक कम होती है, टाइम टेबल अव्यवस्थित हो जाता है। क्या असर इस बार पड़ रहा है ठंड का और उपाय क्या किए जा रहे हैं?
फॉग आज भी काफ़ी रहा है, जिसकी वजह से काफ़ी गाड़ियाँ अफेक्टेड हैं। और फॉग ना सिर्फ गाड़ियों को अफेक्ट करता है, बल्कि रोड ट्रैफिक, एविएशन सेक्टर सभी अफेक्ट होते हैं। रेलवेज का जो मूवमेंट है वो सिग्नल बेस्ड होता है। सिग्नल को फॉलो करना होता है ड्राइवर को, क्योंकि विजिबिलिटी कम होने से सिग्नल नहीं दिखाई देता है, कम डिस्टेंस पर दिखता है, तो उस वजह से स्पीडों को कंट्रोल करना पड़ता है।
हम्म
और जब एक गाड़ी की स्पीड कम होती है तो उसके पीछे की गाड़ियां भी अफेक्ट होती हैं। तो इस तरीके से ट्रेन मूवमेंट पे काफ़ी एडवर्स इफेक्ट इसका पड़ता है। आज भी करीब हमारी 80 गाड़ियां ऐसी हैं दिल्ली की तरफ आने वाली जो लेट आ रही हैं, और हमने 16 गाड़ियों को पुट बैक किया है, इनका नंबर और बढ़ेगा।
हम्म
कुछ ट्रेन कैंसिल भी हैं क्योंकि उनके रेक लिंक काफ़ी लेट हो गए थे, जिसमें हजरत निजामुद्दीन से झांसी की तरफ जाने आज एक्सप्रेस है, संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस है जो पटना की है, अमृतसर से आगरा जालियांवाला बाग एक्सप्रेस है, श्री गंगानगर हावड़ा उद्यान आभा एक्सप्रेस है, और कालका से हावड़ा जाने वाली कालका मेल है।
जी जी
और रेलवे कोशिश कर रहा है कि सेफ ट्रेन मूवमेंट हो इस पीरियड में।
बिल्कुल,
इंस्पेक्शंस को बहुत इंटेंसिफाई किया गया है। सीनियर।
यानी साफ तौर पर असर देखा जा रहा है और तमाम गाड़ियों पर इसका असर पड़ा है। कई ट्रेनों को रद्द भी करना पड़ा, जैसा आप बता रहे हैं, टाइमिंग बहुत ज़्यादा लेट होने की वजह से, और कोशिश की जा रही है रेलवे की तरफ से कि व्यवस्था थोड़ी सुधारी जाए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका नीरज हमारे साथ जुड़ने के लिए, इस बातचीत के लिए। आगे बढ़ते हैं। उपराष्ट्रपति मोहम्मद हामिद अंसारी ने कल shaping India's future essays in memory of Abid Hussain किताब का विमोचन किया। इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कहा कि ये किताब न सिर्फ अध्ययन सामग्री है बल्कि बहस के लिए भी अहम है। आबिद हुसैन नब्बे के दशक में अमेरिका के राजदूत रहे हैं। किताब का संपादन दीपक नैयर और राना हसन ने किया है। इस मौके पर विदेश सेवा के अधिकारी और राजनयिक मौजूद थे।
पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस नेता बाला साहेब विखे पाटिल का शुक्रवार शाम निधन हो गया। लंबे समय से बीमार पाटिल ने महाराष्ट्र के अहमदनगर ज़िले के अपने गाँव में आखिरी सांस ली। चौरासी साल के विखे पाटिल वाजपेयी सरकार में वित्त राज्य मंत्री रहे। बाद में उन्हें भारी उद्योग मंत्री बनाया गया। 2004 में वो शिवसेना छोड़ कांग्रेस में शामिल हो गए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी समेत कई राजनीतिक हस्तियों ने विखे पाटिल के निधन पर शोक ज़ाहिर किया है। और अब आखिर में हेडलाइंस पर एक नज़र। पार्टी के निष्कासन के बाद आज अखिलेश यादव की विधायकों के साथ बैठक, सड़कों पर उतरे नाराज़ समर्थक मुलायम सिंह यादव भी पार्टी नेताओं से करेंगे रणनीति पर चर्चा। एक जनवरी से एटीएम से निकलेंगे साढ़े चार हज़ार रुपए, आरबीआई ने बढ़ाई नकदी निकासी की सीमा, नोट अध्यादेश को राष्ट्रपति से मंजूरी। टीएमसी सांसद तापस पॉल गिरफ़्तार, रोज वैली चिटफंड घोटाले में शामिल होने का आरोप, ममता बनर्जी ने बताया बदले की कार्रवाई। भारतीय ओलंपिक संघ की मान्यता निलंबित, नोटिस का जवाब न देने पर खेल मंत्रालय की कार्रवाई, सुरेश कलमाड़ी और अभय चौटाला को आजीवन अध्यक्ष बनाए जाने से नाराज़। दिल्ली एनसीआर समेत पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड और घना कोहरा, दिल्ली आने वाली चार ट्रेनें रद्द, उनहत्तर देरी से पंद्रह उड़ानों पर भी असर। फ़िलहाल नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। आगे देखिए कलम गवाह है। नमस्कार।